वेलकम तू स्पेड़ाइनिंग डॉट कॉम ये सारे कूर्सेस लॉंच किये हैं वीडियो कूर्स जिनको आप घर पे प्रेक्टिस करके अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं और इनका हंड्रेट टाइम साल में कम से कम फाइदा उठा सकते हैं तो एक ट्रेडर के लिए ये मस्ट वॉच है इसको यूज किया जा सकता है आज हम बात कर रहे हैं कि के से हम फंडामेंटल स्क्रीनर के साथ अच्छे स्टॉक चुनेंगे स्क्रीनर.in एक वेबसाइट है जिसमें अलग-अलग स्क्रीन्स दी होती है जो डिटेल ट्रेनिंग में हम आपको प्रेक्टिस कराते हैं एक स्क्रीनर का नाम है उसमें blue-ist of the blue chips blue-ist of the blue chips में वो شेयर्ज हैं जो blue chip stocks, बहुत अच्छे stocks जो होते हैं जिनकी growth और जिनकी quality बहुत ही अच्छी है fundamentally करना मेंटली उन में से भी सबसे एच्छे स्टॉक कोन से एं उस पे हम बात कर रहे हैं तोisen आ यहां पर कुछ स्टॉक के नाम है यहां पhras riktा हुआ कि कि किने रिजल्ट है तो लिखा हुआ है ट्वँटी थै रिजल्ट यह तेइस स्टॉक है इन में से फिर अपने हिसाब से हम कुछ तीने चार स्टॉक तो आराम से चुन ही सकते हैं देखे क्या क्या नाम है सी एट लिखा है एमारेफ है अवंति फीड है इनका सी एंपी यहां पे लिखा हुआ है आर्ति इंडस्ट्रेज जी एस सी एल पाई इंडस्ट्रेज पी रेशो दे र लीख यहां वें तो यहां जो दो कॉलमो इन पर द्यान दीजे क्या में इन पर खास तो चेंड देंगे तो quarter profit variance में जैसे हैं मुझे दिखा कि हाँ 253% बढ़ गया है किसका अवंती fits का ये CMP to book value 14 गुना है मतलब book value से current market price 14 गुना ज़ादा महंगी है लेकिन इसका profit बहुत अच्छा है तो इसकी एक छोटी quantity ली जा सकती है फिर बाकि कुछ stock है जो अभी minus में चल रहे है लेकिन लंबे समय से ये stock अच्छा perform करते हैं तो इसे bottom में इनको उठाया भी जा सकता है बी PCL देखो ये भी plus में दिख रहा है केपलिन पॉइंट लेब भी plus में दिख रहा है इसका book value to price ratio 3.46 से इसका 19 है केपलिन पॉइंट को भी थोड़ा सा ले सकते हैं क्वांटिटी में क्योंकि आल्रेडी काफी मेंगा सा हो चुका है नीचे गए यहां पर हमको नजर आ रहा है CCL product 307 रुपे का शेयर है 156 का variance बता रखा है 5.88 यहां पर यह एक अच्छा मामला बन सकता है और नीचे जाके देखते हैं UPL दिखता है हमको जिसका variance अच्छा बड़ा है नाटको फार्मा है इधर मदरसन सुमी है तो यहां से देखके जब आप उठाते हैं तो एक अच्छा decision आप ले सकते हैं query builder में आपको देखने को मिलेगा कि आधार क्या था तो जिनका market capitalization 3000 करोर से जाधा है average return on equity 20% से जाधा है debt to equity का ratio less than 1.5 है और interest coverage ratio is more than 2 PG ratio less than or equal to 1 वो profit growth 5 साल से 20% किये मतलब यह consistent growth की बात हो रही है कि मैं कहीं भी long term के लिए कोई share उठाने की बात करूँ तो लंबे समय से अच्छा चल रहा है क्या तो मैं संभाव ना लगा सकता हूँ कि लंबे समय के लिए अच्छा होगा तो अब इस 23 share में से आप 4-5 share ढूंड सकते हैं जो अलग-अलग sector के हूँ जिनका profit का ratio अच्छा है उनका अगर आपने monthly accumulation शुरू कर दिया हर महीने 1000-1000 या 3300 जैसे आपकी capacity है उस हिसाब से खरीदना शुरू कर दिया तो आने वाले 4-5 साल में आप पश्टा हैं इसकी संभावना बिल्कुल भी नहीं है तो आपको क्या करना है अपने दिमाग को थोड़ा simple बना लीजे एक जमाना था जब confusion था data अविलेबल नहीं था कोई बताने वाला नहीं था लेकिन आज जब हम आपको इतना support कर रहे हैं तो आप इसका आराम से फाइदा उठा सकते हैं तो हम से हमको mail करते रही है बात करते रही है इस वीडियो को share कीजे subscribe कीजे, like कीजे और detail training के बारे में सोचे या तो वीडियो training पर जा रहे है तो 3000 या 4000 रुपे की training कुछ भी माइने नहीं रखती मतलब ये ऐसा होता है कि उस आदमी की पहली काबिलियत कि वो business में कुछ लगाना भी चाहता है के नहीं वो दूसरा अगर अच्छा मन बना ले तो 51,006 मन का detail training पर चले जाएए क्योंकि ये training आपकी life की जितनी भी education है उस पर भारी पढ़ने वाली है आपकी पूरी जिंदगी बदलने की ताकत रखती है तो आप हमारी साइट पर देखे www.speedearning.com सारा detail मिलेगा ये numbers और website है 83810-21346 moneyguru9 at gmail.com Thank you very much, bye, keep watching